आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में बोला है in a parallel plate capacitor the region between the plate is filled by a dielectric slab. Okay, फिर कहते हैं the capacitor is connected to a cell, मतलब capacitor है वो सेल से कनेक्टेड है, and slab is taken out, और स्लैब को बाहर निकालते हैं तो क्या होगा वो हमें बताना है, इसमें से कौन सा ऑप्शन वो सही होगा। तो अगर एक capacitor है, ओके, ए फील्ड विथ एक dielectric slab से फील्ड है और बैटरी से या सेल से कनेक्टेड है, ओके, तो अब यहाँ पे क्या करते हैं कि इस स्लैब को बाहर निकालते हैं। ओके, तो जब सेल इसके अंदर होगा तो इसका जो कैपेसिटी है capacitor की वो होती है सी डैश इज इक्वल टू होता है epsilon naught by D into K. Okay, इसके अक्रॉस अगर वोल्टेज मान लेते हैं वी, तो वी तो इसको बाहर निकालेंगे तब भी सेम रहेगा क्योंकि बैटरी का अक्रॉस वोल्टेज वी है, इसके अक्रॉस वोल्टेज वी ही रहेगा। ओके, तो अभी ऑप्शन पढ़ते हैं। ऑप्शन में क्या है, some charge is drawn from the cell. तो चार्ज का क्या होगा, चार्ज होता है Q equal to C V. Okay, अभी जब हम स्लैब निकाल लेंगे तो कैपेसिटी क्या हो जाएगी, A epsilon naught by D, मतलब कैपेसिटी क्या हो गई है capacitor की, और डिक्रीज हो गई है, कैपेसिटी डिक्रीज हो गई है dielectric निकालने के बाद। ओके, और यहाँ पे वोल्टेज सेम है, अगर सी डिक्रीज हो रहा है तो क्यू की वैल्यू क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। ओके, तो जो यहाँ पे क्यू की वैल्यू डिक्रीज हो जाएगी, डिक्रीज होने का मतलब है क्यू कुछ अमाउंट ऑफ क्यू क्या हो जाएगा, उस सेल में वापस चला जाएगा। तो ये जो ऑप्शन है तो गलत हो गया। बी ऑप्शन में क्या बोला है, बी ऑप्शन में बोला है some charge is return to the cell, ये सही हो गया क्योंकि कुछ चार्ज क्यू डैश से रिटर्न हो जाएगा सेल में। फिर बोलता है the potential difference across the capacitor is reduce, potential difference same रहेगा क्योंकि जो ये बैटरी लगी है इसके वोल्टेज पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ऑप्शन सी क्या हो गया, ये भी गलत हो गया। ओके, अब फिर डी ऑप्शन में बोला है कि no work done by external agent in taken out the slab, तो स्लैब अपने आप तो बाहर जाएगा नहीं, है ना, कोई ना कोई वर्क करना ही पड़ेगा उसको निकालने के लिए, जो भी एक्सटर्नल एजेंट बाहर निकालेगा। तो ये ऑप्शन भी गलत हो गया। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो गया ऑप्शन बी। ठीक है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।